जितेंद्र सिंग्ग जी, निरंजन पतनायक जी, नर्सिंग मिश्रा जी, आर्सी कुंटिया जी, भक्त चरंदास जी, जगरनात पतनायक जी, जैदेव जैना जी, प्रशाद हरीचंद्रन जी, तारा प्रशाद भाहिनमपती जी, सुश्मिता देव जी, पार्टी के हमारे सब नेता, कार्यकर्ता प्रदीप माजी जी, धन्यवाद, एनस्यू आई, यूथ कॉंग्रेस, सेवादल, महिला कॉंग्रेस के हमारे सब लोग, प्रेस के हमारे मित्रों, भाईयों और बहनों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, दूर-दूर से आप आए हैं, इसके लिए आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद, कुछी दिन पहले, पाकिस्तान पर वायू सेना, हिंदुस्तान की वायू सेना ने आक्रमन किया, बम गिराए, हमारे लोग शहीद भी हुए, सत्तर साल से, हिंदुस्तान Aeronautical Limited, वायू सेना के लिए हवाई जहाज बना रही है। औरिसा में यहां, पास में, कोरापुट में, मिग हवाई जहाज, सुखोई हवाई जहाज का इंजिन बनता है। और औरिसा के युवा, हिंदुस्तान के युवा, वायू सेना के लिए हवाई जहाज बनाते हैं। देश की रक्षा करते हैं। तो जब एरफोर्स के विमान, हिंदुस्तान की बॉर्डर की रक्षा करते हैं, तो उसमें औरिसा के युवाउं का भी हाथ है, आपका भी हाथ है। प्रदान मंत्री, देश बक्ती बात करते हैं। एक तरफ देश बक्ती की बात करते हैं, और दूसरी तरफ वाई उसेना से पैसा लेकर अपने मित्र अनिल अंबानी को देते हैं। अब देखिए, HL 70 साल से हवाई जहाज बना रही है, अनिल अंबानी ने हवाई जहाज कभी बनाया नहीं। HL पर कोई करजा नहीं। अनिल अंबानी पर 45,000 करोर रुपै का करजा। UPA सरकार ने निन्ने लिया था कि राफाइल हवाई जहाज HL बनाएगा। 126 हवाई जहाज, 526 करोर रुपै एक हवाई जहाज के लिए। डिसिजन लिया गया। चौकिदार जी प्रधानमंत्री बनते हैं। चौकिदार जी प्रधानमंत्री बनते हैं। और वही हवाई जहाज जो 526 करोर का है। उसे नरेंद्र मोदी 1600 करोर रुपै के लिए खरीता है। क्यों खरीता है? क्योंकि वह अनिल अम्बानी को 30,000 करोर रुपै देना चाहता है। फ्रांस का राश्ट्रपती कहता है, हमें तो नरेंद्र मोदी ने साफ कह दिया था। अगर फ्रांस का हवाई जहाज खरीदना है, तो HL हवाई जहाज नहीं बनाएगे। अनिल अम्बानी को कॉंट्राक्ट देना है, हवाई जहाज फ्रांस में बनेगा, फ्रांस की सरकार को, कंपनी को जरूर जादा पैसा मिलेगा, मगर औरिस्टा के युवाओं को रोजगार नहीं मिलेगा। डिफेंस मिनिस्ट्री के कागज हिंदू अकबार में छपते हैं, डिफेंस मिनिस्ट्री के अपसरों ने, एर फॉर्स के अपसरों ने उन कागजों में साफ लिखा है, कि नरेंद्र मोदी ने स्वयम नया कॉंट्राक्ट त्यार किया, नरेंद्र मोदी ने स्वयम हिंदुस्तान की निगोशियेटिंग टीम को परे किया, नरेंद्र मोदी ने स्वयम अनिल अंबानी को 30,000 करोर रुपे दिया, चोकिदार ये सच्चाईए भाई और बेहनो आपकी जमीन की लड़ाई हम लड़े जमीन अधिकरन बिल लाए आदिवासी बिल लाए पेसा कानून लाए हमने हक आपको दिया कानून में साफ लिखा था बिना पंचायद से पूछे बिना खिसान से पूछे बिना आदिवासी से पूछे सरकार उसकी जमीन नहीं ले सकती तो मार्केट रेट से चार गुना जादा पैसा आदिवासी और किसान के बैंक अकाउंट में जाएगा आपके जमीन की रक्षा की आपके भविश्य की रक्षा की और पार्लिमेंट हाउस में उसी चौकीदार ने जमीन अधिकरन बिल को रद करने की कोशिश की तीन बार आए तीन बार कॉंग्रेस पार्टी के लोगों ने आपकी रक्षा की मैं भी कड़ा था लोगसभा में हमने साफ कह दिया कि आदिवासीों की किसानों की जमीन आप हिंदुस्तान के 15-20 उज्योग पतियों को नहीं दे सकते हो और अगर देनी है तो किसान के पूछ कर किसान से पूछ कर आदिवासी से पूछ कर और उसे सही रेट और कॉंपेंसेशन दे कर लोगसभा में हमने रोका राज़सभा में हमने रोका मगर यहां आपके चीफ मिनिस्टर और नरेंद्र मोधी बीजेपी के सब प्रदेशों में इस बिल को खतम करने का काम करते हैं आज और इस समय बिना आपसे पूछे बिना आपको सही रेट दिये नवीन पतनाईग जी आपकी जमीन ले ले दे हैं और उनके मित्रों को दे देते हैं मैं आपको छोटा सा उधारत देना चाहता हूँ यहाँ स्टेज पे आज सिंग्देयो जी बेठे है बस्तर में टाटा की फैक्टरी थी टाटा ने जमीन ली थी फैक्टरी लगानी थी फैक्टरी नहीं लगी जमीन अधिकरन कानून में लिखा है अगर किसान की आदिवासी की जमीन ली गई और पाँच साल के अंदर उस पे कार खाना या फैक्टरी नहीं लगी तो जमीन वापिस किसान को आदिवासी को दी जाएगी बस्तर में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने टाटा कमपनी से जमीन वापिस ली और आदिवासी भाईयों को वापिस करती छोटा काम नहीं है भाईयों और मेंनों एतिहासिक काम है यह आपकी जमीन है यह आपका हक है और सिर्फ जमीन का काम नहीं किया हमने चत्तिसगर में राजिस्तान, मद्यप्रदेश, पंजाब, हर्याना में आप जाईए, चत्तिसगर जाईए चत्तिसगर जाईए और उनसे पूछिए कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आने से पहले उनको धान का क्या रेट मिलता था और कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आने के बाद उनको क्या रेट मिलता है मैं खुशी से आपको बताता हूँ कि 36 गड़ के किसान को 2500 रुपए धान के लिए मिलते हैं और मैं आपसे पूछता हूँ आज यहाँ धान के लिए आपको क्या रेट मिलता है 1600 कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी तो यहाँ भी आपको 2500 रुपए से कम रेट नहीं मिलेगा साड़े तीन लाग करोर रुपए नरेंद्र मोदी जी ने 15 लोगों का करजा माप किया है हिंदुस्तान के सबसे अमीर उद्योगपती अनिल अमबानी पर 45,000 करोर रुपए का करजा है नीरव मोदी 35,000 करोर रुपए लेके भाग गया मेहुल चौक्सी चोरी करके भाग गया विजे मालिया 10,000 करोर रुपए लेके भाग गया मगर जब हिंदुस्तान और उरिसा का किसाम करजा माफ करने की बात करता है तो नवीन पतनाईक जी और नरेंद्र मोदी जी कहते हैं हम नहीं करने वाले 36 गर राजिस्तान मद्यप्रदेश के चुनाव से पहले मैंने साफ कह दिया था चाहे कुछ भी हो जाए कॉंग्रेस पार्टी की जैसे ही सरकार बनेगी दस दिन के अंदर ग्यारा दिन में नहीं दस दिन के अंदर इन प्रदेशों में हर किसान का करजा माफ हो जाएगा और भाईयों और बेहनों खुशी से मैं कहता हूँ कि तीनों प्रदेश में दो दिन के अंदर हर एक किसान का करजा माफ हो गया ये काम किये जा सकते हैं और इस अमें पैसे की कोई कमी नहीं आपके पास सब कुछ है जंग, जल, जमीन, जंगल, माइन सब कुछ, नैच्रल रिसोर्सिस मगर आपसे छीना जाता है और जो आस्वासन हमने मध्यप्रदेश, रादिस्तान, छतिसगर में दिया वो ही हम यहां पे करने जा रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी की सरकार लाइए और उरिसा में हम किसान का करजा माफ करके दिखा देंगे समय नहीं लगेगा भाईयों और बेनों और उरिसा में गरीब जनता है गरीबी की कोई कमी नहीं और इसा में नवीन जी आपके चीफ मिनिस्टर है सबसे गरीब प्रदेश है ये कुछ दिन पहले पार्लिमन्ट हाउस में बजट का अनाउंस्मेंट हो रहा था प्यूश गोईल ने अनाउंस किया कि हर किसान को वो दिन के साड़े तीन रुपए देंगे सबसे अमीर लोगों को हजारों करोड रुपए और हिंदुस्तान और रुरिसा के किसान को साड़े तीन रुपए दिन का एक परिवार को सत्रा रुपए और उधर पांच-दस मिनट बीजेपी के एमपीज ने ताली बजाई मजाग बना रखा है शर्मानी चाहिए इन लोगों को मैं आपको बताता हूँ कॉंग्रेस पार्टी क्या करेगी अगर नरेंद्र मोधी साड़े तीन लाग करोड रुपए पंद्रा लोगों को दे सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान की गरीब लोगों को भी पैसा दे सकती है और मैं आपको बताऊंगा कैसे करेंगे 2019 के चुनाव के एकदम बाद कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी हम एतिहासिक काम करने जा रहे है एतिहासिक काम माता हैं और बेहनों आप अच्छी तरह सुनो मन्रे का हमने दिया भोजन का अधिकार दिया किसान का कर्जा माफ किया कम्प्यूटर रेवलूशन यह सब हमने काम करके दिया है अब हम एतिहासिक काम करने जा रहे हैं हमने निन्ने ले लिया है कि हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को गरीब व्यक्ति को हम गैरंटीड मिनिमम इंकम देने जा रहे हैं मतलब मतलब हर गरीब व्यक्ति को गैरंटी करके कम से कम आमदनी कॉंग्रेस पार्टी उसके बैंक अकाउंट बे सीधा डाल देगी मोधी जी तीन रुपए डालते हैं न आपका मजाग करते हैं आपका अपमान करते हैं चोकिदार कॉंग्रेस पार्टी आपको मिनमम गैरंटी आमदनी देगी और हर महीने देगी जब तक आप गरीबी से नहीं निकलोगे तब तक देगी आज महिला दिवस है मैं औरिसा की महिलाओं को देश की महिलाओं को बदाई देता हूँ और हमने अपने मैनेफेस्टों में औरिसा की महिलाओं के लिए कुछ निन्ने लिये हैं मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहला काम शिक्षा का चाहे वो टेक्निकल एजुकेशन हो स्कूल में शिक्षा हो कॉलेज में शिक्षा हो मेडिकल एजुकेशन हो कोई भी प्रकार का हायर एजुकेशन हो और इसा की हर लड़की को हर महिला को मुफ्त में और इसा की सरकाश शिक्षा देगे हर गरीब लड़की को शादी के लिए financial assistance दिया जाएगा जो विद्वा पेंशन है 2000 रुपए का विद्वा पेंशन आपको दिया जाएगा हर पंचायत में एक special officer जो महिलाओं के लिए वहाँ post किया जाएगा महिलाओं पे अतियाचार होता है यहाँ पे पास में दलित महिलाओं का बलातकार हुआ सरकार ने कोई action नहीं लिया हम हर पंचायत में महिलाओं के लिए एक special officer पोस्ट करेंगे और जो हमारी महिलाओं इंट्रप्रेनर्स हैं जो छोटा बिजनेस चलाती है जो समू चलाती है उनके लिए एक financial corporation जो उनकी मदद करेगा और उनका जो छोटा बिजनेस है middle size बिजनेस है उसके लिए पूरी की पूरी मदद ओरिस्टा की महिलाओं को मिलेगी अंत्मे मैं आपसे कहना चाहता हूं बहुत साल हो गए नवीन पटनाएक जी यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है सबसे गरीब प्रदेश है चार-पांच अपसर आपके प्रदेश को चलाते हैं आदिवासियों की अवाज दलितों की अवाज मजदूरों, किसानों, गरीबों की अवाज से सरकार नहीं चलती सरकार चार-पांच अपसर चलाते हैं पूरा का पूरा फाइदा नवीन पतनाई जी के मित्रों का होता है, बड़े-बड़े बिजनस चलाते हैं, प्राइवेट हवाई जहाज में उड़ते हैं, हम औरिसा की जंता की सरकार बनाना चाहते हैं.